नमस्कार दोस्तों, मैं पिंटू सिन्हा, आप सभी का हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल eStudy Vibes में स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज हम लोग पिछले 23 जुलाई और आज 24 जुलाई का इंपॉर्टेंट Current Affairs यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। टोटल हम लोग यहाँ पे चार टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। उन चार टॉपिक के साथ बहुत सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों को मिल जाएगा जो आप लोगों के आने वाले एग्जाम जैसे कि Assam direct recruitment, D S S P, N R D, S S C, Assam police और भी जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम आने वाला है उनमें बहुत ही फायदेमंद होने वाला है। इसलिए आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो को अंत तक देखिएगा और लास्ट में तीन क्वेश्चन रहेगा जो क्वेश्चन ऑफ द डे का होगा, तो उन तीनों क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। जिनका भी आंसर करेक्ट होगा उनका नाम मैं नेक्स्ट वीडियो पे मेंशन करके दूंगा, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिन्होंने भी मेरा लास्ट वीडियो नहीं देखा है वो काइंडली आप लोग लास्ट वीडियो देख लेना, वहाँ पे बहुत सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों को मिल जाएगा। हम लोगों को क्या करना है कि जितना भी Current Affairs हम लोग डिस्कस करते हैं, डेली हो या वीकली हो, उन, उन सारे Current Affairs को हम लोग मतलब एक नोट बना के रखेंगे और रखने के बाद वो सारा डिस्कस करेंगे, मतलब वो सारा रिवीजन दे देंगे एग्ज़ाम के टाइम में, एग्ज़ाम से पहले, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहले क्वेश्चन पे है, which forces of India has launched operation alert recently. कौन से फोर्स, भारत के कौन से फोर्सेस ने operation alert recently launch, launch किया है? Option A border security force, option B Indian army, option C Indian air force, option D national intelligence agency. तो ऑपरेशन अलर्ट जो है, जैसे हमारे जितना भी डिफेंस फोर्स है उन सारे फोर्स में से कि, वो, किसी ना किसी फोर-, फोर्स मतलब ऑपरेशन लॉन्च करता है, किसी ऑपरेशन लॉन्च करता है जो हमारे सिविलियंस को प्रोटेक्ट करने के लिए या फिर देश के अंदर कुछ अगर प्रॉब्लम होता है तो उनको निकालने के लिए एक ऑपरेशन करता है। तो वही सेम जैसे यूक्रेन से हमारे भारत के सिविलियंस को लाने के लिए जो ऑपरेशन किया गया था भारत सरकार के द्वारा, वो ऑपरेशन का नाम जानना जरूरी है। और इसराइल में जो इसराइल और फिलिस्तीन के बीच में जो चल रहा है, हमास के बीच में जो चल रहा है, उनमें से इसराइल से जो हमारे भारत के जो सिविलियंस को लाने के लिए जो ऑपरेशन किया गया था, उन, उन मतलब उन ऑपरेशन का नाम भी जानना जरूरी है। तो सेम वैसे ही वो भी जानना जरूरी है क्योंकि कभी-कभार ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि इसराइल से जो हमारे भारत के सिविलियंस को लाने के, लाने के लिए जो ऑपरेशन किया गया था भारत, भारत सरकार के द्वारा, उन ऑपरेशंस का नाम क्या है? या फिर कुवैत से जो हम भारत के सिविलियंस को जो ला-, लाया गया था उन ऑपरेशन का नाम क्या है? या फिर, अ, हाल ही में जो तुर्की से लास्ट ईयर तुर्की से जो हमारे तुर्की में जो भूकंप हुआ था उस टाइम पे हमारे भारत के सिविलियंस को लाने के लिए या फिर वहाँ पे वहाँ के जो सिविलियंस जो है वहाँ पे अटके थे भूकंप के कारण, और वहाँ पे उन लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए, उन लोगों को रेस्क्यू करने के लिए जो इंडियन आर्मी के द्वारा एक ऑपरेशन किया गया था, उन सारे ऑपरेशन का नाम भी हम लोग को जानना ज़रूरी पड़ता है। तो सेम वैसे ही ऑपरेशन अलर्ट हम लोग को क्या, ये क्या है सबसे पहले हम लोग जानते हैं। तो operation alert, recently border security force has launched operation alert to concern that some antisocial elements or some Bangladeshi nationals might try to sneak into India due to the current law and order problem in Bangladesh. तो रिसेंटली जो बांग्लादेश में जो अभी जो घटना चल रहा है स्टूडेंट्स यूनियन के द्वारा द्वारा या फिर वहाँ पे सिविलियंस के बीच में एक घटना चल रहा है, आप, आप सभी को पता चल गया होगा, बहुत सारा दंगा चल रहा है वहाँ पे। तो उन मतलब बांग्लादेश के करंट लॉ एंड ऑर्डर का इशू के लिए, इशू के लेके, इशू को लेके वहाँ पे बहुत ही दंगा चल रहा है हाल ही में। तो उन वहाँ से उन मतलब दंगाई में से कोई अगर कोई किसी बांग्लादेशी हमारे इंडिया पे आके मतलब कुछ प्रॉब्लम करेगा शायद, ये सोच के हमारे भारत के जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है बीएसएफ ने ऑपरेशन अलर्ट लॉन्च किया है, ठीक है। तो क्योंकि भारत वहाँ, वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ के जो लोग हैं वहाँ वो लोग इंडिया पे आके ऐसे मतलब प्रॉब्लम क्रिएट ना करे, इसलिए मतलब बॉर्डर पे अच्छे से चेकिंग करने, करने के लिए ये ऑपरेशन अलर्ट लॉन्च किया है बीएसएफ ने, ठीक है। तो बीएसएफ के बारे में हम लोग जानते हैं कि BSF was formed in Indo Pakistani war in of 1965। तो 1965 में बीएसएफ मतलब बीएसएफ एक सेंट्रल सॉरी पैरामिलिट्री फोर्सेस है बीएसएफ। तो बीएसएफ का गठन 1965 को हुआ था इंडिया पाकिस्तान के वार के टाइम पे, ठीक है। बीएसएफ का करंट जो डायरेक्टर जनरल है वो नितिन अग्रवाल है, वो 2023 के शायद जून महीने को शायद वो लोग वो अपॉइंट किया गया था उनको, ठीक है, बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल को। तो जैसे बीएसएफ का टॉपिक है यहाँ पे, तो इसलिए मैंने बीएसएफ का कुछ पॉइंट यहाँ पे डाल दिया है, तो आप लोग ये एक्स्ट्रा पॉइंट नोट करके रख दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा option A border security force. तो बीएसएफ के द्वारा ऑपरेशन अलर्ट लॉन्च किया है, ठीक है। तो बांग्लादेशी घुसपैठियों को रोकने के लिए और वैसे दंगा हमारे इंडिया पे रोकने के लिए ये ऑपरेशन लॉन्च किया है, ऑपरेशन अलर्ट बीएसएफ के द्वारा, ठीक है। अभी हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Who has been awarded with the male player player of the award, year होगा player of the year award by the All India Football Federation. All India Football Federation जो है ये फुटबॉल के, हमारे भारत के फुटबॉल के बोर्ड है, जैसे भारत के क्रिकेट का बोर्ड बीसीसीआई होता है, सेम वैसे ही फुटबॉल का board All India Football Federation AIFF बोलते हैं, ठीक है। तो एआईएफएफ के द्वारा हाल ही में male player of the year award किनको दिया गया है? Option A Sunil Chhetri, option B Hardik Singh, option C Lallianzuala Chhangte, option D David Lalangsanga. ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसके नेक्स्ट पेज में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही तो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स, और भी जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है वो नेक्स्ट पेज में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले से डिस्कस करते हैं। तो recently All India Football Federation presented the male player of the year award and female player of the year award to the Indian national football player Lallianzuala Chhangte and Indumathi Kathiresan for 2023-2024 respectively. तो 2023-24 के men's player of the year award Lallianzuala Chhangte को दिया गया है और female player of the year award Indumathi Kathiresan को दिया गया है, ठीक है। और याद रखिएगा 2023 के मतलब 2024 के men's player of the year award Lallianzuala Chhangte और इंदुमती खातिरेसन को 2024 के female player of the year award दिया गया है। याद रखिएगा ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि इंदुमती काथिरेसन कौन से खेल के साथ जुड़े हैं, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, तो आंसर होगा फुटबॉल होगा, ठीक है। और खालिद जमील, खालिद जमील को मैं best male coach of the year award दिया गया है और शुक्ला दत्त को best female coach of the year award दिया गया है, ठीक है। All India Federation, All India Football Federation के द्वारा men's player of the year award दिया गया है लालियानजुआला चांगते और female player of the world year award दिया गया है इंदुमती खातिरेसन को और खालिद जमील जो कोच है उनको मतलब best male coach of the year award दिया गया है और शुक्ला दत्त को best female coach of the year award दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन सी लालियानजुआला चांगते, ठीक है। अब नेक्स्ट पेज में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ए I F F के बारे में और जितना भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है इन ए I F F और A I F F player of the year award, men's player हो या फीमेल प्लेयर हो, उनके बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। All India Football Federation A I F F founded in 1937 in and its headquarter is in New Delhi. तो ए I F F का, ए I F F 1937 में गठन हुआ था और इनका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली पे है। वर्तमान जो ए I F F का प्रेसिडेंट जो है वो कल्याण चौबे है और वाइस प्रेसिडेंट नालापत अहमद हरीश है।
और जनरल सेक्रेटरी अनिल कुमार प्रभाकरन है, ठीक है। याद रखिएगा all India federation football federation 1937 को बना था और इनका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली पे है। प्रेसिडेंट कल्याण चौबे है, वर्तमान जो प्रेसिडेंट है तो कल्याण चौबे है, और वाइस प्रेसिडेंट नालापत अहमद हरीश है और जनरल सेक्रेटरी अनिल कुमार प्रभाकरन है, ठीक है। यहाँ तक हम लोगों को ए I F F के बारे में हम लोगों को मिल गया। अभी ए I F F के या men's player of the year award या फिर women's player of the year award के बारे में अभी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। The first men's player of the year award won by I M Vijayan in 1992। तो 1992 को पहले men's player of the year year award दिया गया, दिए गए हैं, ठीक है। और किनको मिला है? I am Vijayan को मिला है, ठीक है। आई आई वन I am Vijayan को मिला था नाइनटीन उन्नीस सौ बावन में men's player of the year award, ठीक है। पहला men's player of the year award और पहले women's player of the year year award Bemben Devi को मिला है, ठीक है। बेम्बेन देवी को मिला था पहले women's player of the year award, ठीक है। कौन से साल को दिया गया था? 2001 को दिया गया था, याद रखिएगा। इस टॉपिक से हम लोग को क्या क्या मिल गया, जैसे men's player of the year award जो जिनको मिला है, मिला था उनका नाम है I am Vijayan और कौन से साल पे मिला था? 1992 को मिला था। और women's player of the year award मिला था बेम्बेन देवी को और 2001 में मिला था उनको, ठीक है। यहाँ पे देखिए most men's award, most most men's player of the year award किनको मिला मिला है? सुनील छेत्री को मिला था, ठीक है। उन्होंने seven times A F F men's player of the year award उनको मिला था। और women's player of the year award most किनको मिला था? बाला देवी को मिला था, उन्हों उनको थ्री टाइम्स मिला था, ठीक है। बाला देवी ने ती, तीन बार ये मैं women's player of the year award receive किए थे और सुनील छेत्री ने सात बार men's player of the year award मिले रिसीव किए थे, ठीक है। यहाँ पे लास्ट ईयर का जो 2023 में जो जिन जिन जिनको men's player of the year award, women's player of the year award जिनको मिला है उनका नाम मैं यहाँ पे फिर से दिया मेंशन किया है। जैसे लालिनजुआला चांगते, लालिनजुआला चांगते को 2023 तेईस को भी मिला था, 2024 को भी दो लालिनजुआला चांगते को मिला है और 2023 को भी मिला था लालिनजुआला चांगते को men's player of the year award, ठीक है। और women's player of the year award यहाँ पे देखिए 2023 को मिला था मनीषा कल्याण को मिला था, ठीक है। मनीषा कल्याण को मिला था women's player of the year award और 2023 को मिला था, ठीक है। और इस बार 2024 में मिला था किनको? इंदुमती खातिरेसन को, इंदुमती खातिरेसन को मिला था, मिला है, ठीक है, याद रखिएगा।
अभी हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री पे है which country will host the first Olympic e sports game in 2025। तो 2025 25 में पहला ओलंपिक ई स्पोर्ट्स गेम कौन सा देश होस्ट करने वाला है? Option A India, option B Saudi Arabia, option C United Arab Emirates, option D China. तो recently Saudi Arabia and International Olympic Committee announced that Saudi Arabia will host the first Olympic esports game in 2025. Saudi Arabia is hosting the first edition of the esports World Cup July from July, यहाँ पे from होगा, from July 3 to 25 August 2024। ठीक है, तो रिसेंटली सऊदी अरेबिया और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा एक अनाउंस किया गया है कि आने वाले 2025 को Saudi Arabia Olympics first Olympic e sports game, Olympic e sports game पहला एडिशन सऊदी अरबिया होस्ट करने वाला है। फिलहाल जो सऊदी अरबिया पे, सऊदी अरबिया पे पिछले 3 जुलाई से शुरू हुआ है e sports, e sports world cup. ठीक है, पिछले 3 जुलाई से शुरू हुआ है, ये भी फर्स्ट एडिशन है, याद रखिएगा। इनका भी ई स्पोर्ट्स वर्ल्ड कप की फर्स्ट एडिशन है जो चल रहा है सऊदी अरेबिया पे है। तो कॉमन फैक्ट यहाँ पे क्या है, जैसे first edition Olympic e sports, e sports game और first edition e sports world cup दोनों भी दोनों भी कहाँ पे होगा, एक हो रहा है सऊदी अरेबिया पे और जो ओलंपिक ई स्पोर्ट्स गेम्स जो होने वाला है वो, वो भी सऊदी अरेबिया पे होने वाला है। ठीक है, दोनों भी कॉमन है सऊदी अरेबिया पे और दोनों भी फर्स्ट एडिशन है, याद रखिएगा। <clears throat> जैसे इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी यहाँ पे न्यूज़ पे आजकल बहुत चल रहा है क्योंकि ओलंपिक्स आने वाला है पेरिस पे, तो इसलिए इंटरनेशनल ओलंपिक्स के बारे में मैंने यहाँ पे दिया है, को एक दो पॉइंट यहाँ पे दिया है। जैसे International Olympic Committee was formed in 1894 and its headquarter is in Lausanne Switzerland. तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी कब बना था? 1894 को बना था और इसका हेडक्वार्टर लोसाने पे है, लोसाने स्विट्जरलैंड पे है। ठीक है, तो करंट इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का प्रेसिडेंट है थॉमस बच। ठीक है, तो इस टॉपिक से हम लोग को क्या क्या मिल गया, पहले first edition of Olympic e sports game Saudi Arabia पे होने वाला है और first edition of e sports world cup जो Saudi Arabia, Saudi Arabia already host कर रहा है, अभी, अभी होस्ट कर रहा है। और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी 1894 को बना था और इनका हेडक्वार्टर लोसाने पे है, लोसाने स्विट्जरलैंड पे है। और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का वर्तमान जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है थॉमस बाचे। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन बी सऊदी अरबिया। तो सऊदी अरबिया पहले ओलंपिक ई स्पोर्ट्स गेम पहला edition, Olympic e sports games का पहला एडिशन सऊदी अरेबिया होस्ट करने वाला है आने वाले 2025 को। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर चार, who has been selected to be honour the Olympic Order award by the International Olympic Committee. तो ओलंपिक ऑर्डर अवार्ड जो है ये इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का सबसे हाईएस्ट अवार्ड है। तो हाईएस्ट अवार्ड है। तो हाल ही में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा एक घोषणा किया गया है कि ओलंपिक ऑर्डर जो है वो किन को देना है, ऑलरेडी सिलेक्ट कर दिया है। तो option A PT Usha, option B Novak जोकोविक, option C Abhinav Bindra, option D Roger Federer. थोड़ा हम यहाँ पे फिर से डिस्कस करने वाले हैं। The Olympic order is the highest given by the is the highest award given by the International Olympic Committee for meritorious services. तो इंटरनेशनल ओलंपिक ओलंपिक कमेटी के द्वारा ओलंपिक ऑर्डर मतलब प्रेजेंट करता है। तो ये ओलंपिक इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के हाईएस्ट अवार्ड है। Recently IOC selected the award to be honoured Abhinav Bindra. तो रिसेंटली आईओसी के द्वारा सिलेक्ट किया गया है कि अभिनव बिंद्रा को Olympic award Olympic order award दिया जाएगा। ठीक है, he is the first Indian. तो अभिनव बिंद्रा जैसे नाम आया है तो इसलिए अभिनव बिंद्रा के बारे में यहाँ पे दो तीन चार बातें मैंने यहाँ पे डाला है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। He is the first Indian to win an individual medal at the Olympics in 2008। तो अभिनव बिंद्रा हमारे भारत के शूटिंग प्लेयर है, जो शूटिंग प्लेयर है वो हमारे भारत के पहला प्लेयर पहला प्लेयर है जो ओलंपिक्स में मेडल लाते हुए। ठीक है, उन उनको 2000 उन्होंने 2008 पे मेडल जीते थे। और कौन सा मतलब इवेंट में अगर क्वेश्चन आता है, कौन सा इवेंट में अभिनव बिंद्रा ने 2008 पे मेडल जीते थे, अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा 10 मीटर राइफल, 10 मीटर राइफल होगा। ठीक है, 10 metre rifle, 10 metre rifle event में ओलंप अभिनव बिंद्रा ने गोल्ड मेडल लाए थे, गोल्ड लाए थे। ठीक है, गोल्ड लाए थे। और ये जो ओलंपिक्स जो हुआ था 2008 के ओलंपिक, वो कहाँ पे हुआ था? बीजिंग पे हुआ था। याद रखिएगा बीजिंग पे हुआ था ओलंपिक 2008 के। तो वहाँ पे अभिनव बिंद्रा ने गोल्ड लाए थे और पहला भारतीय बने थे जो किस किसी भी ओलंपिक में गोल्ड लाने, मेडल लाने में। ठीक है, the award will be given during the forty second IOC session in Paris on tenth tenth of August 2024। तो आने वाले पेरिस में जो आईओसी का फोर्टी सेकेंड सेशन जो बैठेगा वहाँ पे अभिनव बिंद्रा को दस अगस्त को, दस अगस्त को फोर्टी सेकेंड आईओसी सेशन बैठेगा पेरिस पे, तो वहाँ पे अभिनव बिंद्रा को ये अवार्ड देके सम्मानित किया जाएगा। ठीक है, तो अभिनव बिंद्रा ने, अभिनव बिंद्रा को भारत के बहुत सारा इम्पोर्टेंट मतलब वैल्यूएबल अवार्ड देके सम्मानित किया गया था भारत के। उनमें से मैंने दो तीन इम्पोर्टेंट जो अवार्ड्स है उनके बारे में मैंने यहाँ पे दिए हैं। जैसे अर्जुन अवार्ड, अर्जुन अवार्ड उनको 2000 पे मिला था। और मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड जो खेल स्पोर्ट्स के हाईएस्ट स्पोर्ट्स अवार्ड है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, वो 2002 को मिला था अभिनव बिंद्रा को। और पद्म भूषण अवार्ड 2009 को मिला था। और भी बहुत है, मैंने फिर भी यहाँ पे जो तीन इम्पोर्टेंट है खास जो है वो यहाँ पे दिए हैं। जैसे अगर ऐसा क्वेश्चन आता है जैसे अभिनव बिंद्रा को कौन से साल पे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया गया था, तो आंसर होगा 2002 होगा। या फिर पद्म भूषण अवार्ड कौन से साल को दिया गया था अगर क्वेश्चन आता है तो 2009 होगा। और अर्जुन अवार्ड कौन से साल को दिया गया था अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा 2000 होगा। ठीक है, याद रखिएगा। तो इस टॉपिक से हम लोग को क्या क्या मिल गया, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का हाईएस्ट अवार्ड जो है ओलंपिक ऑर्डर, वो आने वाले one hundred forty second IOC session, session पे हमारे अभिनव बिंद्रा को दिया जाएगा, दिया जाएगा। और अभिनव बिंद्रा भारत के पहला प्लेयर है जो ओलंपिक्स में मेडल, मेडल लाए थे। और उनका जो वो जो पहले मेडल लाए थे वो कौन से ओलंपिक्स में लाए थे, बीजिंग ओलंपिक पे लाए थे। ठीक है, याद रखिएगा बीजिंग ओलंपिक पे लाए थे। और 2008 को लाए थे, गोल्ड लाए थे। और इवेंट कौन सा था, 10 मीटर राइफल पे थे, 10 मीटर राइफल पे उन्होंने उनको गोल्ड मिला था। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन सी अभिनव बिंद्रा। अभी हम जाते हैं हमारे आज का क्वेश्चन, क्वेश्चन के बारे में। आज के क्वेश्चन के बारे में तीन क्वेश्चन होगा और तीन, तीनों क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। जैसे कि थोड़ी देर पहले हम मैंने डिस्कस किया है तो आप लोगों को, आप लोग आंसर देने में उतना दिक्कत नहीं होगा आप लोगों को। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन पे है in which year All India Football Federation found. तो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन कब बना था? Option A 1837, option B 1937, option C 1945, option D 1992। Question number 2 पे है who is the current director general of BSF border security force. तो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के करंट डायरेक्टर जनरल कौन है? Option A Nitin Agarwal, option B Thomas Bach, option C Abhinav Bindra, option D Neena Singh. Question number 3 पे है where is the headquarter of International Olympics Committee. तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का हेडक्वार्टर कहाँ पे स्थित है? Option A Zurich, option B Geneva, option C Lausanne है, ऑप्शन डी पेरिस। तो ये तीनों आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। जिनका भी आंसर करेक्ट होगा उनका नाम मैं नेक्स्ट वीडियो पे मेंशन करूँगा।
अभी हम जाते हैं क्वेश्चन, हमारे लास्ट वीडियो के क्वेश्चन ऑफ द डे में। लास्ट वीडियो के क्वेश्चन ऑफ द डे में पहले क्वेश्चन में था where was the forty fifth world heritage committee meeting held. तो forty fifth world heritage committee meeting कहाँ पे हुआ था? तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन सी रियाद। ठीक है, सऊदी अरेबिया के रियाद पे forty fifth world heritage committee meeting हुआ था। अभी जो वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी मीटिंग चल रहा है वो फोर्टी सिक्स्थ है, फोर्टी सिक्स है, फोर्टी सिक्स्थ है, वो कहाँ पे चल रहा है? हमारे न्यू दिल्ली पे चल रहा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू पे है in which year Yuki Bhambri won the junior Australian Open. तो युकी बामरी पहला प्लेयर है जो जूनियर ऑस्ट्रेलियन ओपन में ग्रैंड स्लैम मिलते हुए पहले जो मतलब प्लेयर है। तो कौन से साल पे मिला था? Option B is the correct answer, 2009 को मिला था। 2009 को उन्होंने जीते थे। ठीक है, ऑस्ट्रेलियन ओपन। क्वेश्चन नंबर थ्री पे है what was the rover name, rover of name, यहाँ पे रोवर नेम होगा, what was the rover name of Chandrayaan three. तो चंद्रयान थ्री के रोवर के नाम क्या था? तो यहाँ पे आंसर होगा प्रज्ञान, ऑप्शन बी प्रज्ञान। ठीक है, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो को अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि दूसरों को भी हेल्प मिल सके। आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, आप लोग, आप लोग वीडियो को ज़्यादा शेयर नहीं करते हो, लाइक नहीं करते हो, तो आप लोग, आप लोग काइंडली हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फेसबुक पे इसको फॉलो करना मत भूलिएगा, तो ताकि आप लोगों के लिए शायद ये शेयर करने में, लाइक करने में और पेज को या फिर चैनल को सब्सक्राइब करने में फ्री हो सकता है, लेकिन हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि हम लोग को बहुत मतलब स्पेशली मुझे बहुत ही मोटिवेट, मोटिवेट मिलता है अगर आप लोग ऐसा कुछ करते हो तो। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।